बाउची राहूल गांदी का एक ब्यान आया कि हिंदुस्तान में लोकतंत्र एक सबसे बड़ा जूट है इस पर क्या कहना चाहेंगे? राहूल गांदी का जो ये ब्यान है ये बड़ा दुर्बाग्यपूर्ण है ऐसा लगता है कि राहूल गांदी को हिंदुस्तान के बारे में कुछ पता ही नहीं अगर हिंदुस्तान में भी लोक्तंतर नहीं है तो फिर कहां है लोक्तंतर हिंदुस्तान सबसे बड़ा देश है लोक्तंतर का पता नहीं राहूल गांदी के दिमाग को क्या हो गया है ये राहूल गांदी जो है क्या बाते कर रहा है इसकी कोई भी बात सारगर्द नहीं होती ये इस तरह की बाते करता है जैसे ये पागल हो गया है मुझे तो लगता है इसके दिमाग का कोई ओपरेशन करवाना पड़ेगा ये कभी राम के बारे में अनापसनाब बाते करता है कभी देश के बारे में बाते करता है कभी ये पुलबामा का जो है प्रूफ मानता है और दिखकार है मैं एसी कांघ्रेस फाल्टि को जो ऐसे दिमाग हीन व्यक्ति को अपना सर्व theory नेता मांते हैं एसेपाल्टि को बिमे दिखक्पार हैं यह तो ऑगर भारत में ही लोक तंतर नहीं है तो फिर पूरे वर्ण में गई नहीं है इसकी में गोर निंदा करतो बहुत करते ही नहीं जी कोई जूतने बारत लोगतंत्र है और लोगतंत्र का है और हमारे सनातन का लेकि देश कभी नहीं मरेगा क्या है कि इतने सालों से कांग्रेस राज कर रही थी वो लोकतंत्र था या नहीं था वो भी तो लोकतंत्र था अब भी लोकतंत्र है लोकतंत्र के तहती यह चुना हो रहे हैं यहनी कि लोक सबागे यहनी कि ऐसा नहीं है लोकतंत्र जब तक जिंदा रहेगा लोकतंत्र हमारा जिन्दा रहेगा। जाके पूछो आज भारती किस रूप में खड़ा होता है। कि सरकारी कोई भी दस्ताद को सरकारी किसी तरह का विकाम दो बारत के लोगतंतर की मजबुती के उपर कोई संदे नहीं किया जा चकता। वो बारत का लोगतंतर मजबुत था है और रहेगा। झाल रहेगा। झाल झाल